पुछ से एक बहुत बुरी खबर आ रही है पंजाबी सिंगर सिद्दू मूसे वाला को गोली मार कर उनकी हत्या कर दी गई है हत्यारों ने पंजाब के एक स्थान पर इस घटना को अंजाम दिया है हत्यारों ने उन पर 30 राउंड की फाइरिंग की जिसमें तीन और लोग घायल हुए और सिद्दू मूसे वाला की वही मौके पर ही मौत हो गई सिद्दू को घटना के बाद मंसा के एक उस्पिटल में जल्दी से भरती कराया गया उन्हें बहुत ज़ादा गोली लगी थी उसके साथ उनके दो साथी भी घायल हुए वैसे तो कहा जा रहा है कि रास्ते में ले जाते ही उनकी मौत हो गई थी लेकिन इलाज के दोरान उनकी मौत की पुस्टी कर दी गई बता दे कि भगवनत मान ने कल ही उनकी सुरक्षा हटाई थी सिद्दू की सुरक्षा में 10 गन मैन तैनात रहते थे और जैसे ही वो सुरक्षा हटाई गई आज सिद्दू को किसी ने गोली मार दी और उनकी हत्या कर दी बता दे कि सिद्दू वाला को अक्सर गैंगस्टर से धमकिया मिलती रहती थी पंजाब की आप सरकार ने सिक्योरिटी रीजन का हवाला देते हुए कल ही सिद्दू से उनकी सिक्योरिटी हटाई थी और इसी वज़े से उनके दुश्मनों को मौका मिल गया और उन्होंने सिद्दू को मौत के घाट उतार दिया बताया जा रहा है कि काले रंग की गाड़ी में सवार दो हत्यारों ने इस घटना को अंजाम दिया है जिहां सिद्दू पंजाब के एक जाने माने प्रसिद्द सिंगर थे उनके गाने की धूम भारत ही में नहीं बलकि विदेशों में थी खाली में उन्होंने कांग्रेस के टिकेट पर चुनाव लड़ा था लेकिन वो हार गए थे बता दे कि सरकार की एक चूक की वज़े से इतने बड़ सिंगर को अपनी जान देनी पड़ी उनके दुश्मन लगातार ताक में बैठे थे और जैसे ही उनके सुरक्षा हटाए गई सीधे उन पर गोली मार दी दोस्तों अगर आप भी सिद्धु मूसे वाले के फैन है तो वीडियो को लाइक सरूर करें